नमस्ते and welcome back to Indian mother kitchen recipe. आज बिना किसी भी ओवन के हम पिज़्ज़ा बनाना दिखाएँगे। तो यहाँ पे मैंने पिज़्ज़ा बेस ले लिया है और साथ के साथ पिज़्ज़ा सॉस भी इसके ऊपर स्प्रेड कर लिया है। और पिज़्ज़ा बेस है वो मार्केट में अवेलेबल है और यहाँ पे मैंने लगा लिया है मोज़रेला चीज़। मोर्जा मोज़रेला चीज़ मैंने काफ़ी मात्रा में पहले से ही पिज़्ज़ा सॉस के ऊपर स्प्रेड कर ली है और साथ में ही शिमला मिर्च बारीक कटी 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 हुई और प्याज बारीक कटी हुई उनको अच्छे से फैला लेंगे। जिस और साथ में ही टमाटर चौकोर बारीक कटे हुए, ध्यान रहे टमाटर के बीज निकाल दें और शिमला मिर्च के भी अंदर के बीज निकाल दें। और यहाँ पे मैंने ओरिगेनो और चिल्ली फ्लेक्स को अच्छे से स्प्रेड कर लिया है और फिर हम डाल लेंगे मोज़रेला चीज़। फिर दोबारा से उसके ऊपर फिर से एक कोट हम मोज़रेला चीज़ का लगा देंगे ताकि हमारा जो पिज़्ज़ा है वो बहुत ही अच्छे बन के तैयार होए। तो यहाँ पे मोज़रेला चीज़ के बाद मैं लगा लूँगी अमूल चीज़, जो कि बच्चों को काफ़ी पसंद होती है और घर में बर्गर वगैरह बनाते हैं तब काम में ली जाती है सैंडविच वगैरह में। और यहाँ पे कढ़ाई गरम कर ली थी मैंने, उस पर स्टैंड लगा करके उसके ऊपर मैंने प्लेट को रख दिया है और ऊपर से ढक्कन बंद कर दिया। और मीडियम फ्लेम पे हम इसको 20 मिनट के लिए पकने देंगे। और 20 मिनट के बाद देखिए हमारा पिज़्ज़ा जो है वो लगभग बनकर तैयार है। हमें चेक क्या करना है, हमें अपने टमाटर और शिमला मिर्च को चेक करना है। अगर वो थोड़ी सी भी पक गई होगी तो हमारा पिज़्ज़ा बनकर तैयार है। और जो पिज़्ज़ा बेस है उसका भी कलर जो है वो किनारे से चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने गैस को कर दिया है बंद और अब हम इसे चिमटे की मदद से निकाल लेंगे क्योंकि कढ़ाई छोटी है और पिज़्ज़ा की प्लेट है वो जो बड़ी है तो हाथ जलने का डर है। तो यहाँ पे मैंने पिज़्ज़ा को बाहर निकाल लिया है और बड़ी प्लेट में मैंने पिज़्ज़ा को सर्व कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए अब मैं पिज़्ज़ा को पिज़्ज़ा कटर से उसमें छोटे-छोटे कट लगा लूँगी। यहाँ पे मैंने लगभग नौ कट लगाए हैं। नौ कट लगाने के बाद ये देखिए हमारा पिज़्ज़ा थोड़ा गर्म था तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ ओरिगेनो, जिसे मैं भूल गई थी, और फिर चीज़ तो चिली फ्लेक्स, और फिर मैं यहाँ पे टमाटर सॉस को अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी। अब हमारा पिज़्ज़ा तैयार है। ये गोल गोल घूम करके ठंडा हो रहा है। अब देखिए मैं एक पीस निकाल कर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए हमारा आज घर पर बनाया हुआ पिज़्ज़ा आपको कैसा लगा है बताना ज़रूर। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर दबाना ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो मिल सके। तो फ्रेंड्स आप बताना ज़रूर आपको मेरे ये घर पर बनाए हुए बिना ओवन के बिना हॉट केस के बनाया हुआ ये पिज़्ज़ा बाज़ार जैसा लगा या सिर्फ घर के जैसा ही लगा। तो friends bye bye, take care, फिर मिलेंगे नई वीडियो में।